तो हेलो दोस्तों वेल्कम बैक टो माई यूटूब जरनल तो आज हम लोग आलू दम बनाने जा रहे हैं तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए तो अमने पूरा प्रोसेस में आप लोको दिखाता हूं हुआ हम अब तो हमें अब तरौद जाली घाट पर ऑगर्ण हम आठ छोड़ा दिया है लगा निव पुपाल के छोड़ा टृट कर लिये हैं अदे कराई में तेल ली देते हैं अब कि ता यां थैल यूज उस करते हैं और थोड़ा ज़्यादा ही मसाला तो ये है मेरे घर की स् कि इसमें तिष्वाटा डाल दिया है आप थोड़ी तुर्ट इसलाब होने देते हैं कि इस देए इसलाल हो चुका है तो यह जीरा डालने जा रहे हैं कि अधिए डाल लिए इसमें अधोर देशों लाल वने वाद इसमें अलो टूटे तोह आलो डाल देएंगे देखिए मैंने वुबाल क्या लोको और तुक्ड़े लिए थे पहले ही हाधिवन हल्ति डाल देंगे हाँ और हल्दी को मिला देंगे और थोड़ से धीमयास नेंगे कि हल्दी के कड़ाइ निक्किल जा इस से वीडियो अपने कहां कहां है दिख सब्सक्राइबर नहीं बढ रहे 2 दीखे दोस्तों यहाँ पे मिरे आलम लाल हो चुके हैं सब्सक्राइद करें तोन माळा डाल दिया और पीशा वा मसाला जीरा काली मिर्च 68 दंथा ने डाल दिया इसमें किस तो अब है पॉझा ट्रम रखा आप लाइज बर 27 6 पॉस्क्राइब बर्द अब मैंने नमक डाल लिया है और इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसको धीमियाचा पकने देंगे यह मसालों को अच्छे भूनना भूजरी होता है कि यह है नों कोई भी ड्हावा इस्टायल नहीं है यह घर की स्टायल है सब्जी जो अब डिली बनाते हैं सब्जी वह अले स्टायल है तब इसको डेली बना सकते हैं तब इसको मैं अच्छे चला दूंगा और थोड़ देखिए लाल हो देदिया देखिए लाल हो चुका है तब हम फाइनली पानी डालने जा रहे हैं अब ग्रेवी अपने आप सकता नुसारी बनाए तो मैं ग्रेवी थोड़ा ही रखूंगा इसको अच्छे से मसाला भून तब पानी मैंने गरम पानी यूज़ किया है ठंडा का सीजन चला तो गरम पानी सजी रहता है सब्जी के लिए तब उच्छे मिला देंगे मेरा सब्जी लपन 90% बन चुका है और इसको ठक देंगे और सब्जी बनने के बाद आप लोगों दिखाता हूं तो मेरा सब्जी कैसा दिखता है तब तक तक मेरे वीडियो पूरा देखिए और इंज्जॉय करिए तो चलिए दोस्तों आप लो सब्सक्राइब देखिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में हैं